Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, I hope आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, हेल्दी होंगे फ्रेंड्स। सो, आज की वीडियो का टॉपिक हमारा है CCE, that is continuous and comprehensive evaluation. So आप कोई भी टीचिंग कोर्स कर रहे हैं या फिर टीचिंग के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है for all of you. So इस टॉपिक को हम कंप्लीट देखने वाले हैं विद द इंट्रोडक्शन, क्यों इसको CCE कहा जाता है, इसके अंडर क्या सब पार्ट्स हैं, कंप्लीट इस टॉपिक को डिटेल में हम आज स्टडी करने वाले हैं, each and every point of this topic. So friends, अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस चेक नहीं की हैं CDP सीरीज़ की तो डेफिनेटली आपको वो चेक करनी चाहिए, क्योंकि along with the previous year questions हम सभी टॉपिक्स को बहुत अच्छे से डिटेल में करते आए हैं, तो आप चाहें तो उनसे नोट्स भी बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में क्लिक कर दे बेल आइकन पर ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। सो, देखिए, CCE यानी कि कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन। सबसे पहले ये इसकी नीड क्यों पड़ी? पुराना जो सिस्टम था evaluation का वो क्या था? ईयरली सिस्टम था। साल के एंड में बच्चों पे इतना बर्डन होता था, फुल सिलेबस आता था और बच्चों की जो ओवरऑल डेवलपमेंट है वो नहीं चेक होती थी। बहुत सारे फैक्टर्स थे जो कमियां थी पुराने एजुकेशन सिस्टम में, उसको ख़त्म करने के लिए CCE आया था, जो कहता है कि evaluation बच्चों की कॉन्टिन्यूअस होनी चाहिए और कॉम्प्रिहेंसिव यानी कि वास्ट एरिया होना चाहिए evaluation का। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसकी जो इंट्रोडक्शन है कि ये कैसे आई, किस तरह से, वो हम करते हैं, फिर हम डिटेल में इस चीज़ को देखेंगे। सबसे पहले देखिए, ये सजेस्ट CCE को किसने किया? नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन 1986 में इस चीज़ को सजेस्ट किया था एंड RTE 2009 में सेक्शन 21, 29(1 में इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करने की भी बात कही हुई है। तो ये सेक्शन आप लोगों ने याद रखना है, सेक्शन 29(1। Then CBSE ने इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया in the year 2000 for the first time. ये चीज़ जब इम्प्लीमेंट हुई वो किसने की थी? CBSE ने। और कौन से साल में? 2009 में। किस क्लास पर? सिर्फ क्लास 9 पर ये इम्प्लीमेंट हुई थी और ऑल ओवर इंडिया ये चीज़ इम्प्लीमेंट हुई थी अप्रैल 1 में 2010, जब RTE 2009 भी इम्प्लीमेंट हुआ था सेम डेट को। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रहेगी कि ऑल ओवर इंडिया ये चीज़ कब लागू हुई और RTE कब लागू हुआ, दैट वाज 1 अप्रैल 2010। ये चीज़ इंट्रोडक्शन क्लियर है। देखिए, इसमें से भी क्वेश्चंस उठ के आ जाते हैं। सबसे मेन क्वेश्चन तो यही होता है कि सबसे पहले ये चीज़ इंप्लीमेंट कौन से साल में हुई या फिर कौन सी क्लास के लिए हुई या फिर ऑल ओवर इंडिया ये चीज़ इंप्लीमेंट कब हुई। ठीक है, तो ये दो पॉइंट्स को आपने ध्यान में रखना है। एक तो फर्स्ट टाइम जब इम्प्लीमेंट हुई तो किस साल में हुई, और सेकंड क्या है, ऑल ओवर इंडिया यानी कि पूरे देश भर में ये इम्प्लीमेंट जब हुई तो कौन सा साल था, दैट वाज 2010। दोनों में डिफरेंस क्लियर हो गया। Now we will see the CCE in detail.
सो फ्रेंड्स देखिए continuous and comprehensive evaluation. So continuous में फिर जो हैं दो फैक्टर्स होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं इस एजुकेशन का मेन एम क्या था। एम था to improve, improve not just measure, ठीक है, मेजर करना नहीं है, इम्प्रूव करना भी है। क्या हर स्टूडेंट के लर्निंग किस तरह की है, ठीक है। लर्निंग में भी सिर्फ मार्क्स नहीं है, बच्चे की पर्सनालिटी क्या है, बच्चे का आ, क्या एटीट्यूड है, ठीक है, उसकी हेल्थ क्या है, सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पर्सनालिटी, पार्टिसिपेशन एंड हेल्थ, ठीक है, सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। In stimulating stress free ways, ठीक है, तो ये क्या है, CCE का एम है to improve not just measure each student's learning, not just marks, in stimulating stress free ways. ये चीज़ समझ आ गई। और evaluation क्या होता है, to assess each area of learning, ठीक है, सिर्फ मार्क्स नहीं, सिर्फ बच्चे की स्टडी एरिया नहीं, ये क्या कहते हैं कि बच्चे की ओवरऑल डेवलपमेंट होनी चाहिए, हर फील्ड में बच्चे को जज किया जाना चाहिए। कोई बच्चा स्टडीज़ में अच्छा होता है, कोई गेम्स में अच्छा हो सकता है, कोई म्यूजिक में अच्छा हो सकता है, तो हर एरिया को डेवलप करना चाहिए बच्चों का, और हर एरिया को जज भी करना चाहिए, यानी कि उसको इवेलुएट करना चाहिए। ये चीज़ क्लियर हो गई। सिर्फ मार्क्स हमारे लिए मैटर नहीं करती हैं, बच्चे की क्या पर्सनालिटी है, क्या ग्रोथ है, उसकी फिजिकल फिटनेस किस तरह की है, कितना वो एक्टिव है क्लास में, कितना पार्टिसिपेट करता है, ठीक है, सभी चीज़ें क्या है, कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव evaluation का पार्ट है। ये each and every aspect of child's learning को क्या करता है, इवेल्युएट करता है बेसिकली। तो देखिए कॉन्टिन्यूस में भी फर्दर दो है हमारे पास, एक है continual and second is periodicity. Continual means जो लगातार होता है, हम इसको डेली भी कह सकते हैं। बच्चे की जो evaluation डेली होती है, वीकली होती है, इसको हम क्या बोलेंगे, कॉन्टिन्यूस evaluation. आज जो टॉपिक क्लास में टीच कर दिया टीचर ने, नेक्स्ट डे उसके दो तीन क्वेश्चन पूछना, that is continual evaluation, ठीक है। तो इसमें देखिए फर्दर दो होती हैं, formative and placement. Formative evaluation, formative assessment भी बोलते हैं इसको, एफ ए, ठीक है। तो ये क्या होता है, इसमें डायग्नोस्टिक टीचिंग होती है, टी फॉर टीचिंग, ठीक है। यहाँ पे स्पेस नहीं थी तो मैंने सिर्फ टी लिख दिया है। टी किसके लिए है, टीचिंग के लिए, तो ये आप लोग समझ लेना। देखिए सबसे पहले तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इस पर हमारा वर्क स्टार्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ आप एज it is, इसके बाहर कुछ भी नहीं है, क्लियर। तो इसके टूल्स एंड टेक्निक्स मैंने यहाँ पे नहीं लिखे हैं, वो चीज़ें मत सोचना क्योंकि वो हम अलग वीडियो में समझेंगे, यहाँ पर इतना समझेंगे, अदरवाइज़ ये सेशन काफ़ी लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए फॉर्मेटिव evaluation है जो कॉन्टिन्यूस मीन्स जो लगातार बच्चों की evaluation चलती रहती है प्रोसेस, ऐसे नहीं है कि साल में, साल के एंड में हमने इवेलुएट किया, नो, कॉन्टिन्यूस डेली, वीकली, ठीक है, पंद्रह दिन बाद इवेलुएट करना, महीने के बाद इवेलुएट करना, वो किस में आता है, कॉन्टिन्यूस में।
डायग्नोस्टिक टीचिंग होती है, यानी कि बच्चे की प्रॉब्लम्स को जज करना टीचर। बच्चे को सपोज, अ, सभी स्टूडेंट्स को एक सम टीचर ने दे दिया, स-, हर बच्चा जो है ज़रूरी तो नहीं कि वो सम को करेक्ट ही सॉल्व करके लेके आएगा, तो उस चीज़ को देखना कि कहाँ पर बच्चों ने क्या प्रॉब्लम अराइज हुई है बच्चों की लर्निंग में, ठीक है, दैट इज़ डायग्नोज करना। जैसे डॉक्टर डायग्नोज करते हैं ना, आप बोलते हैं कि मेरा पेट दुख रहा है, तो डॉक्टर डायग्नोज करते हैं कि पेट दुख क्यों रहा है, बच्चे ने सम गलत क्यों किया, ठीक है, तो वो उस चीज़ को डायग्नोज करते हैं। तो जब उनको प्रॉपर प्रॉब्लम का पता लग गया, फिर वो क्या कहते हैं, उसकी रेमेडी बताते हैं, डॉक्टर्स मेडिसिन देते हैं, टीचर्स अपनी नॉलेज प्रोवाइड करते हैं बच्चों को, ठीक है, एक्स्ट्रा टाइम देते हैं उनको, एक्स्ट्रा, अ, अलग वे से टीच करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो रेमेडियल टीचिंग होती है। और यहीं पर क्या होती है, फीडबैक, क्योंकि फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन जो है ये हर दिन होती है। बच्चे को आज कोई डाउट है, ठीक है, टीचर ने वो क्लियर कर दिया, नेक्स्ट क्लास में वो बच्चों का फीडबैक मिल गई ना टीचर्स को कि मैम हमें ये चीज़ समझ में नहीं आई, ये चीज़ आप प्लीज़ दोबारा करवा दीजिए। आप लोग मुझे भी कमेंट करते हैं जब मैं आपसे डाउट्स पूछती हूँ कि ये चीज़ थोड़ा और एक्सप्लेन कर दीजिए या इस टॉपिक पर एक और सेशन ले लीजिए, तो वो क्या होती है, फीडबैक होती है जो आप लोग मुझे देते हैं, ताकि जब आपके फाइनल एग्जाम्स आएँ, ठीक है, जिसके आपके मार्क्स लगेंगे, वो फाइनल एग्जाम से पहले आप लोगों के मैं, अ, जो डाउट्स है वो डायग्नोज कर लूँ, रेमेडियल टीचिंग हो जाए, आप लोग मुझे फीडबैक देते हो। देन इम्प्रूव टीचिंग, अगर टीचिंग में कोई प्रॉब्लम है, सपोज आपको इस मेथड से समझ नहीं आ रहा, कोई और मेथड यूज़ किया जा सकता है ताकि टीचर्स अपनी टीचिंग को इम्प्रूव कर पाएँ। क्यों? क्योंकि हमें आउटपुट क्या चाहिए, लर्निंग बच्चों की बेटर हो पाए, इफेक्टिव हो पाए, इसलिए टीचिंग बेटर करनी पड़ेगी, इफेक्टिव करनी पड़ेगी, ठीक है। और इसका ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पर तो एक सेपरेट वीडियो भी, अ, बनेगी, that is assessment for learning. अब देखिए तीन चार होते हैं, assessment for learning, assessment of learning, assessment as learning, assessment in learning. तो इस पे मैं सेपरेट, अ, वीडियो में भी आपको बताऊंगी, यहाँ पे थोड़ा सा बताती हूँ। असेसमेंट फॉर लर्निंग, लर्निंग के लिए की गई असेसमेंट, यानी कि यहाँ पे बच्चे की लर्निंग चल रही है अभी, कॉन्टिन्यूस है, तो उसको असेस करना, असेसमेंट फॉर लर्निंग, लर्निंग के लिए असेसमेंट करना ताकि बच्चों की लर्निंग बेटर हो पाए, वो किसके अंडर आता है, फॉर्मेटिव असेसमेंट के। देखिए इस चीज़ों में से हर आपको हर पॉइंट में से काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं, इसमें से मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, समेटिव में से क्वेश्चन बनते हैं, इन दो पॉइंट्स में से क्वेश्चंस बनते हैं। तो ये सारा का सारा बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं कोई नहीं बोलूँगी कि ये इंपॉर्टेंट है ये कम इंपॉर्टेंट है, every point is most important. तो ध्यान से सुनिएगा, नोट चाहे आप बाद में कर लेना, आपके पास स्क्रीनशॉट है इस चीज़ का, तो आप बस सुनते जाइए ईच एंड एवरी पॉइंट, कोई पॉइंट आप लोगों ने मिस नहीं करना है। क्लियर? असेसमेंट फॉर लर्निंग समझ में आ गया।
अब देखिए होता है समेटिव असेसमेंट, इसको हम आ, क्या कहते हैं, पीरियोडिसिटी से स्टार्ट करते हैं। सॉरी, uh, इसका एक प्लेसमेंट होता है। देखिए प्लेसमेंट बेसिकली क्या होता है, हमें पता है कॉलेज में जैसे हम जॉब के लिए हमारी प्लेसमेंट होती है तो क्या होता है, स्क्रीनिंग होती है ना एक तरह से। पहले हमारा एडमिशन किसी में हो या फिर हम किसी जॉब में लगे, वहाँ से हमारे स्किल्स को टेस्ट किया जाता है, हमारे स्किल्स को टेस्ट किया जाता है। उसी तरह से प्लेसमेंट के अंदर क्या होता है, अगर आपने किसी कोर्स में एडमिशन लेनी है या फिर कोई आप टेस्ट देना चाहते हैं तो वहाँ पर आपके पहले स्किल का टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट करने के बाद ही आप वो वहाँ पर प्लेस हो पाएंगे उस टेस्ट के लिए पर्टिकुलर, ठीक है। फॉर्मेटिव असेसमेंट के साथ ये होता है कॉन्टिन्यूअल में, यानी कि प्लेसमेंट में कॉन्टिन्यूसली ये चीज़ें चलती रहती हैं कि बच्चों के स्किल्स टेस्ट होते जाते हैं, वो उस लेवल में प्लेस हो जाते हैं कि ये इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स हैं, ये एवरेज स्टूडेंट्स हैं, एंड सो ऑन। क्लियर हो गई ये चीज़। अब देखिए पीरियोडिसिटी क्या होती है, over a period of time. Periodicity periodically हम कहते हैं, जैसे साल में बच्चों की फ़ी पे करनी होती है ना, क्वार्टरली फ़ी अक्सर पेरेंट्स पे करते हैं कि चार महीने बाद आप लोगों ने इतने पैसे जमा करवाने हैं, या फिर आप ट्यूशन्स भी लगते हो तो वो आपको चार्ज कैसे करते हैं, या तो क्वार्टरली चार्ज करते हैं, क्वार्टर का चार्ज करते हैं, या फिर हाफ ईयर का चार्ज करना, ठीक है। ये क्या हो गया, पीरियोडिकली कुछ फिक्स्ड इंटरवल के बाद। तो समेटिव इवैल्यूएशन ऐसी है जो साल में दो बारी होती है एक तो, यानी कि इसका इंटरवल क्या हुआ, हाफ ईयर का। इसको हाफ ईयरली एग्जाम्स भी कहते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में। आप किसी भी स्कूल के बच्चे से पूछो, ये सिर्फ पढ़ने वाली बातें नहीं, आप इस चीज़ को प्रैक्टिकली कोई भी स्कूल गोइंग स्टूडेंट है ना जो टेंथ से बिलो है, तो उसको आप कंसल्ट करके देखो, वो आपको बेटर समझाएगा। आपकी नॉलेज भी उतनी नहीं होगी जितना वो आपको बता देगा कि फॉर्मेटिव असेसमेंट इतने मार्क्स की होती है, है ना, समेटिव हमारी इतने मार्क्स की होती है। तो मैं वो चीज़ें यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखिए समेटिव, जैसे ये साल के में दो बारी होती है ये पेपर, इसको हम रिटन एग्जाम भी कह सकते हैं, ज़्यादा बड़ा पेपर कहते हैं जो 80 मार्क्स का या फिर 100 मार्क्स का इस तरह से पेपर होता है। तो ये होता है जजमेंटल, जजमेंटल नहीं सॉरी जजमेंट, जजमेंट देता है कि बच्चे की लर्निंग कितनी हुई है या फिर इफेक्टिव टीचिंग कितनी हुई है। तो ये होता कब है, at the end of the term या फिर एंड ऑफ सेशन। जैसे अब जो क्लासेस हैं वो क्या हो गई, हाफ ईयरली क्लासेस हो गई। जो सिलेबस बच्चों ने छः महीने पढ़ लिया वो नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में वो चैप्टर्स नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। यही तो CCE कहता है कि बच्चों पर एकदम से ज़्यादा बर्डन ना डालें कि साल के एंड में आप पेपर ले रहे हो और सभी वो एक से लेके चौबीस तक चैप्टर्स आ रहे हैं, बच्चा तो बोझ में ही दब जाएगा, है ना। तो हाफ ईयरली आप लीजिए, बच्चों की अंडरस्टैंडिंग क्रिएट कीजिए, उसकी रोट मेमोराइजेशन को आप एनकरेज ना करें, उसका कंसेप्ट क्लैरिफिकेशन हो, अंडरस्टैंडिंग बेटर हो, इसलिए हाफ ईयरली एग्जाम्स जिसको समेटिव इवेल्युएशन हम कहते हैं वो होता है।
ठीक है, इसको कहते हैं असेसमेंट ऑफ लर्निंग। अब ऑफ लर्निंग, जो लर्निंग की है उसको इवेलुएट करना। यहाँ पर क्या थी, जो लर्निंग की है उसके लिए बच्चों को इवेलुएट करना, जो लर्निंग करनी है बच्चों ने, असेसमेंट फॉर लर्निंग, लर्निंग के लिए, ठीक है। ये क्या हुआ, लर्निंग। अब मेरी हिंदी की राइटिंग ज़्यादा अच्छी नहीं है तो ऐसे ही आप समझ लेना, लर्निंग के लिए। और असेसमेंट ऑफ लर्निंग क्या है, हमने लर्निंग की है उसको असेस करना, ठीक है। ये लर्निंग हो चुकी है, अब उसको इवेलुएट कर रहे हैं कि बच्चों ने कितना पढ़ा था। फॉर एग्जांपल आप सीटेट की या फिर PSTET की या फिर कोई भी स्टेट लेवल की प्रिपरेशन कर रहे हो, तो अभी क्या चल रहा है, अभी आपका सब चल रहा है फॉर्मेटिव डायग्नोस्टिक टीचिंग चल रही है, रेमेडियल टीचिंग चल रही है, feedback, improve teaching, assessment for learning, ये सारी चीज़ें चल रही है। जब आप एमसीक्यू मेरे साथ साथ करते हैं तो आप मुझे कमेंट करते हैं, मैं ठीक है, वो आपका आंसर गलत हो सकता है या सही हो सकता है। वो किस में आता है, फॉर्मेटिव में। समेटिव यानी कि ये असेसमेंट ऑफ लर्निंग कब होगी, जब आप एक्चुअल अपना सीटेट का पेपर देंगे या फिर जो भी आपका स्टेट लेवल का पेपर है वो आप देंगे, तब आपकी असेसमेंट ऑफ लर्निंग होगी कि कितनी लर्निंग की है आपने, कितनी कंसेप्ट लिए हैं, कितनी एमसीक्यूज प्रैक्टिस किए हैं, ये टेस्ट वो जज करेगा। तो ये फाइनल टेस्ट होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, समेटिव। थोड़ा रिलेट करके समझाने की कोशिश की है, अगर आपको ये चीज़ समझ आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करते जाइए वीडियो को, अगर आप, आपको हेल्पफुल लग रहा हो तो। तो कॉन्टिन्यूस में ये चीज़ें थी। अब देखिए कॉम्प्रिहेंसिव का मीनिंग क्या है, इसके अंडर दो एस्पेक्ट्स आते हैं कॉम्प्रिहेंसिव में, एक तो है स्कोलास्टिक, एक है को स्कोलास्टिक। अब कॉम्प्रिहेंसिव कहाँ से आया है, इंग्लिश वर्ड है ना कॉम्प्रिहेंशन, जहाँ पे काफ़ी डिटेल में आपको पैराग्राफ दिया होता है, तो उसमें से आपने ढूंढ ढूंढ के क्वेश्चंस आंसर करने होते हैं। तो उसी तरह से ये है कि बच्चों को अगर आप इवेलुएट करना चाहते हैं, सिर्फ एक पर्टिकुलर फील्ड या फिर सब्जेक्ट एरिया पर आप उसको इवेलुएट ना करें, उनकी evaluation कॉम्प्रिहेंसिव होनी चाहिए, यानी कि every aspect of a child को आपने इवेलुएट करना है, ठीक है। तो इसमें दो एरियाज होते हैं, जो एक तो होता है आपके सब्जेक्ट के रिलेटेड, यानी कि इसको मैं आपका सिलेबस कह दूं। फॉर एग्जाम्पल जो हम डिस्कस कर रहे हैं सारा आपके सिलेबस के अंडर है, ठीक है, सिलेबस के अंडर है। हम क्या पढ़ रहे हैं, सीडीपी पढ़ रहे हैं, सीडीपी में हम CCE पढ़ रहे हैं, ठीक है, या फिर असेसमेंट फॉर लर्निंग, आप समझ सकते हैं कि उसके अंडर हम ये टॉपिक कर रहे हैं, ठीक है। तो वो क्या है आपका सब्जेक्ट का एरिया। सब्जेक्ट में क्या आ जाते हैं, English, Hindi, mathematics, science and social studies. इसके अलावा जो भी आपके हैं वो सब्जेक्ट्स होंगे, ठीक है। तो ये हो गया स्कोलास्टिक, यानी कि स्कूल में जो सब्जेक्ट्स हैं वो। को स्कोलास्टिक यानी कि स्कूल की स्टडी के अलावा जो बच्चे के लाइफ के लिए स्किल्स हैं, उसके पर्सनैलिटी के लिए, उसके हेल्थ के लिए, ठीक है।
यानी कि बच्चा अच्छे से पार्टिसिपेट कर पाए, इनकरेजमेंट हो मिले उसको, मोटिवेशन मिले, ये सारी अदर देन स्टडीज़ वो चीज़ क्या होती है, को स्कॉलास्टिक के अंदर आती है। ठीक है, अब देखिए जो स्कॉलास्टिक हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर, ये सारा क्या है, ये सारा पार्ट, ये कंप्लीट पार्ट इस चीज़ के अंदर आता है, स्कॉलास्टिक एरिया के अंदर। क्योंकि जो भी evaluation होती है आपके सब्जेक्ट्स की, हम कहते हैं ना बच्चे ने कितना लर्न किया है, वो सब्जेक्ट्स के हिसाब से ही होता है, तो ये सारी चीज़ इसी के अंडर आती है। अब स्कॉलास्टिक में देखिए ये सब्जेक्ट एरियाज हो गए, उसके बाद हम कहते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट, ये वाली फॉर्मेटिव, तो फॉर्मेटिव होती है साल में चार बार। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपकी टेन टेन मार्क्स की हो गई चार बार, फोर्टी मार्क्स इसके हो गए। ये एक्चुअली वेटेज है कि अगर आपके हंड्रेड परसेंट मार्क्स में से फोर्टी परसेंट जो वेटेज है वो फॉर्मेटिव असेसमेंट की होगी और सिक्सटी परसेंट वेटेज जो है वो समेटिव असेसमेंट की होगी। ठीक है, तो समझ लीजिए साल में अगर दो बार ये पेपर होता है, हम इसको थर्टी मार्क्स का अगर कह लें तो ये कितने हो गए, सिक्सटी मार्क्स का। एक्चुअली ये थर्टी मार्क्स का नहीं होता, ये सिक्सटी का होता है, तो इसकी रेशो जो है ना वो फोर्टी टू सिक्सटी होती है। ये रेशो होती है कि इतनी परसेंटेज इसकी होगी, इतनी इसकी होगी। तो बेसिकली हम कहते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट साल में चार बार होता है। ठीक है, ऐसे देखिए F A one, F A two, F A three, F A four, ये किसके अंडर आते हैं, इसके बाद आता है आपका एस ए वन, फिर आएगा F A four, five, six, seven, eight, फिर उसके बाद आपका क्या आएगा एस ए टू, जो आपका हाँ अनदर ईयर एंड में होगा। ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। तो ये टोटल कितनी परसेंटेज हो गई, ये हो गई आपकी हंड्रेड परसेंटेज ऑफ मार्क्स। एक्चुअली देखिए स्कूल लेवल्स में यही चीज़ इंप्लीमेंट भी होती है, सिर्फ ये नहीं है कि हम इसको पढ़ने के लिए कर रहे हैं, स्कूल में यही फॉर्मेट फॉलो होता है। बच्चे से पूछिए एफ ए एस ए, वो आपको क्लियरली बताएंगे ये चीज़ें। क्लियर हो गई ये चीज़ तो एक थम्स अप दिखा दो भैया वीडियो को। तो अब देखिए को स्कॉलास्टिक में क्या होता है, को स्कॉलास्टिक में होता है आपके सब्जेक्ट को छोड़कर बाकी फील्ड्स में भी तो आप लोगों को एनहांस करना है ना अपने कैपेबिलिटीज़ को। तो लाइफ स्किल्स के रिलेटेड वर्क एजुकेशन होता है, एटीट्यूड्स एंड वैल्यूज़, ठीक है, विजुअल एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स, इसके अंदर को करिकुलर एक्टिविटीज़ आ जाती हैं, फिजिकल एंड हेल्थ एजुकेशन या फिर इसकी जो एक्टिविटीज़ हैं। सो, मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दे देती हूँ इसकी। लाइक लाइफ स्किल्स में क्या होता है, इसमें बेसिकली तीन एस्पेक्ट्स कवर होते हैं। फर्स्ट इज थिंकिंग स्किल्स, फिर social skills and another is emotional skills, जिसमें आपकी एक्टिविटीज़ आ जाती हैं लाइक डीलिंग विद स्ट्रेस हो जाता है, self awareness, problem solving, interpersonal relationships, effective communication, ये सारा किसमें आता है, लाइफ स्किल्स में, जो आपको मॉरली उठाने की कोशिश करता है। उसके बाद वर्क एजुकेशन, लाइक कुकरी क्लासेस होती हैं स्कूल्स में, है ना, कुकिंग आपके पास चॉइसेस होती है, आप कुकिंग क्लासेस में जाना चाहते हो, या फिर कुछ भी हैंड एम्ब्रॉयडरी होता है, रिसाइकलिंग ऑफ पेपर हो गया, प्रिपरेशन ऑफ स्टेशनरी आइटम्स, कुछ भी जो प्रैक्टिकली आप चीज़ें कर सकते हो ताकि आगे जाकर आप उसको एज अ वर्क भी अपना पाओ, ठीक है, वो किस में आता है, वर्क एजुकेशन में। उसके बाद एटीट्यूड्स एंड वैल्यूज़, ये चीज़ें आपको सिखाई जाती हैं कि टीचर्स के साथ आपका किस तरह का बिहेवियर है, ठीक है, अपने फ्रेंड्स के साथ जो आपके स्कूल मेट्स हैं वहाँ पर आपका क्या बिहेवियर है, क्या पार्टिसिपेशन है आपकी स्कूल प्रोग्राम्स में, उसके एनवायरनमेंट की तरफ क्या योगदान है आपका। Then is visual and performing arts. इसमें विजुअल एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स में हम कह सकते हैं लाइक म्यूजिक, म्यूजिक में भी आपका वोकल, इंस्ट्रूमेंटल, फिर dance, drama, drawing, sculpture, painting, ठीक है, पपेट्री हो गया, फोक डांस हो गया, काफ़ी सारी जो भी आपका इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग है आप वो चूज़ करते हैं। ऑप्शंस होते हैं ना हमारे पास, कोई बच्चा म्यूजिक में जाता है, कोई डांस में जाता है। देन को करिकुलर एक्टिविटीज़ में फर्दर दो होती हैं activities like literacy and creative skills होती हैं, या फिर आईसीटी बेस्ड होती हैं। Another is physical and health and physical education related जो एक्टिविटीज़ होती हैं, लाइक आप स्पोर्ट्स में जाते हैं या फिर एनसीसी, एनएसएस कैंप आप ज्वाइन करते हैं, स्विमिंग, जिम्नास्टिक्स, योगा, ठीक है, गार्डनिंग, स्काउटिंग एंड गाइडिंग, ये सारा किसके अंडर आ जाता है, फिजिकल एंड हेल्थ एजुकेशन के अंडर। तो ये सारा देखिए कितना कुछ था इसमें, and each and every point here is very important. अगर आपको इस चीज़ में कोई डाउट हो तो definitely you should clear your doubt, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चाहे आप कोई भी टीचिंग का कोर्स करें या फिर टीचिंग का आप एग्जाम देने वाले हैं, इसमें से क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी, तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो इसी का पार्ट टू है, क्योंकि वहां पर हम इसके टूल्स एंड टेक्निक्स डिस्कस करेंगे। अब देखिए जो फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन है ना, इवैल्यूएशन फॉर्मेटिव है चाहे समेटिव है, इस चीज़ को करने के लिए टीचर्स ये कैसे करेंगे, उसके लिए चाहिए tools and techniques. Tools and techniques. तो वो टूल्स एंड टेक्निक्स क्या है वो हम इसकी नेक्स्ट डिस्कस करने वाले हैं कि जो फॉर्मेटिव और समेटिव इवैल्यूएशंस टीचर्स करते हैं उसके लिए क्या टूल्स एंड क्या टेक्निक्स का यूज होता है। बेसिकली इस चीज़ को हम कंप्लीट देखने वाले हैं। ये भी अपने आप में एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और CCE का ही ये पार्ट है। सो फ्रेंड्स, इस चीज़ को हम कंप्लीट देखने वाले हैं। आप चाहे तो इसका सबसे पहले स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, क्योंकि उसके बाद बोर्ड पर क्या हम डायग्राम्स ड्रॉ करते हैं ना, उससे सारा जो रिटर्न मटेरियल है ये थोड़ा सा विजिबिलिटी इसकी कम हो जाती है। तो आप पहले इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर इसको नोट डाउन कर लीजिए। फिर बस आपने बिल्कुल भी पेन नहीं उठाना, जिस तरह से मैं आपको जो बातें बताऊंगी वो अपने ध्यान से सुननी है, तभी आपको समझ में आएगा। बिल्कुल कॉन्सेंट्रेशन आप लोगों ने ब्रेक नहीं करनी है। So friends, starting with the tools and techniques of evaluation. अब देखिए, अगर टीचर्स ने इवैल्यूएट करना है बच्चों को, चाहे वो फॉर्मेटिव असेसमेंट है या फिर समेटिव असेसमेंट है, ठीक है, वो करने की सबसे पहले टेक्निक लगेगी कि किस तरह से टीचर्स बच्चों को इवेलुएट करेंगे। सबसे पहले देखिए ऑब्जर्वेशन, यानी कि बच्चे को देखना। कोई भी सपोज टीचर ने बच्चे को टास्क दिया है, कोई सम दिया है करने के लिए, तो वो ऑब्जर्व करेंगे कि बच्चे किस तरह से उस चीज़ को कर रहे हैं। ऑब्जर्व करके सिर्फ अपने माइंड में थोड़ी रखेंगे, कहीं रिटर्न रिकॉर्ड, कुछ रिकॉर्ड तो होगा ना उनके पास रखने के लिए। तो वो किस तरह से ऑब्जर्व, सबसे पहले उन्होंने टेक्निक सोची कि हम ऑब्जर्वेशन, हम ऑब्जर्व करके स्टूडेंट्स को देखेंगे। तो देखिए उसमें क्या होता है, ऑब्जर्वेशन के बाद फिर टूल्स, क्या टूल टीचर यूज़ करते हैं, पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो में बेसिकली होता क्या है कि पूरे साल का बच्चों का जो अच्छा वाला रिकॉर्ड होता है ना, हम कहते हैं जो अकम्पलिशमेंट्स बच्चे ने की हैं। एक बच्चे की अगर हम सारी चीज़ें देखें कि इसने ये प्राइज़ जीते हैं, ठीक है, ये अवार्ड विन किए हैं, या फिर यहाँ पर ये पोजीशन रही है, वो सब कुछ किस में आता है, पोर्टफोलियो में आता है। जैसे हम फिल्म इंडस्ट्री में अभी देखते हैं कि कोई भी मॉडल होते हैं या फिर कोई भी एक्टर एक्ट्रेसेस होते हैं, उनका पोर्टफोलियो होता है एक प्रॉपर, उनका आ, कच्चा चिट्ठा हम कह सकते हैं कि ये चीज़ें इन्होंने की हैं, ये इन्होंने हासिल किया है, ये इनकी स्पेशलिटी है, एंड ईच एंड एवरीथिंग, ठीक है, वो किस में आ जाता है, पोर्टफोलियो में। तो अगर हम स्टूडेंट्स की बात करें तो पूरे साल का डाटा जो कलेक्ट करके एक ऑर्गेनाइज्ड वे से रखा होता है बच्चों का, उसको हम कहते हैं पोर्टफोलियो, ठीक है। ऑब्जर्वेशन करके टीचर्स उस चीज़ का पोर्टफोलियो भी बना सकते हैं कि पूरा साल बच्चे को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो हर बच्चे की सेपरेट सेपरेट उन्होंने डायरी लगाई हुई है या फिर कुछ भी पेज पर लिख रहे हैं, तो पोर्टफोलियो बन रहा है उसका, बच्चे की अकम्पलिशमेंट्स का। क्लियर हो गई ये चीज़, पोर्टफोलियो भी क्लियर होगा, ऑब्जर्वेशन भी क्लियर हो गया। और अब देखिए ऑब्जर्व अगर टीचर कर रही है तो उसके लिए चेकलिस्ट भी होती है। चेकलिस्ट होती है, जैसे आपने कई बारी फॉर्म्स फिल किए होंगे तो इस तरह से चेकलिस्ट होती है, आप काफ़ी सारे चीज़ों को टिक कर सकते हैं, दो टिक को टिक कर सकते हैं, तीन को टिक कर सकते हैं कि फॉर एग्जांपल टीचर्स पूछते हैं कौन बच्चे बुक्स लेकर आए हैं स्कूल में, मेरे सब्जेक्ट की बुक्स कौन लेकर आए हैं, टेस्ट किस किस ने प्रिपेयर किया है, ठीक है, यूनिफॉर्म कंप्लीट किस किस बच्चे ने डाली है, ठीक है, या फिर एक चीज़ और आप आ, सोच सकते हैं कि टिफ़िन में हेल्दी फूड कौन लेकर आया है, ठीक है, ये सारे ऑप्शंस हैं। टीचर्स ने बच्चों को ऑब्जर्व किया, ठीक है, सारा कुछ देखा उनका, तो उन्होंने आ, हर बच्चे को अपने अकॉर्डिंग जो बच्चा बुक्स लेकर आया है उसको टिक कर दिया, जो टेस्ट प्रिपेयर नहीं ले करके आया है, ठीक है, उस चेक बॉक्स को टिक नहीं किया। तो ये चेकलिस्ट होती है कि क्या कुछ बच्चों ने किया है, क्या नहीं किया है, ठीक है, इस तरह की एक चेकलिस्ट होती है। ये चीज़ क्लियर है। अब देखिए नेक्स्ट है असाइनमेंट। अब ये मत सोचिएगा कि ऑब्जर्वेशन में मैंने आपको ये दोनों पॉइंट ऑब्जर्व समझाए हैं तो ये दोनों ही रिलेटेड हैं। ऑब्जर्व करके टीचर रेटिंग स्केल भी यूज़ कर सकते हैं। हम बस इन सभी को, इनका मीनिंग हम समझना चाहते हैं, तो मैं किसी को भी किसी के साथ रिलेट करके आपको एक्सप्लेन करूंगी ये चीज़, ठीक है। तो असाइनमेंट दे देते हैं टीचर्स, सपोज बच्चे को कोई भी असाइनमेंट दे दे कि बच्चों आपने इसके लिए जो है काम करके आना है, फिर टीचर क्या करेंगे, टेक्निक यूज़ कर ली, असाइनमेंट, फिर असाइनमेंट दे दी। अब कहीं पे तो रिटर्न रिकॉर्ड रखेंगे ना उस चीज़ का, रिकॉर्ड मेकिंग क्या टूल टीचर यूज़ कर रहा है वो क्या होती है यहाँ पर, ठीक है। टेक्निक अलग चीज़ है, टूल्स अलग चीज़ है, इसको मिक्स नहीं करना। और यही एक बहुत बड़ा इसमें क्वेश्चन है कि आपको सीधा पूछा जा सकता है कि rating scale is a tool या फिर टेक्निक, या फिर कोई भी दो ऑप्शंस और आपको दे सकते हैं। तो हमें पता है रेटिंग स्केल क्या है, टूल है, ना तो टेक्निक है ना ही कोई और चीज़ है, ठीक है। अगर आपको ये चीज़ें क्लियर है तभी आपको पता लगेगा कौन सी चीज़ टेक्निक के अंडर आती है, कौन सी टूल के अंडर आती है। अब रेटिंग स्केल आप लोगों ने, I am sure जब आपकी टीचिंग प्रैक्टिस लगी होगी तो आपने अपनी फाइल्स बनाई है, उसमें आपने रेटिंग्स लिखी थी ना 0 1 2, हर लेसन प्लान के बाद रेटिंग स्केल, अ, लिखा था। तो वो क्या था कि बच्चों ने कितना अच्छा अपना क्वेश्चनिंग स्किल यूज़ किया है, ठीक है। 2 पे 2 मिल गया उसको रैंक, 3 4 5 ये 6 तक जाता था I guess, ठीक है। तो इस तरह से रेटिंग स्केल होता है हर बच्चे के लिए अपना अपना, ठीक है, हर लेसन प्लान के लिए अपना अपना। वही मीनिंग है यहाँ पर रेटिंग स्केल का कि असाइनमेंट के लिए 6 रेट्स टीचर ने फिक्स कर दिया। सपोज 7 0 1 ये हो गया एक्सट्रीमली पुअर, मतलब जिसको हम कह बिल्कुल बकवास चीज़ जिस जो बच्चा बनाकर लेकर आया है या फिर किसी ने बनाई ही नहीं है, उसको 0 रेटिंग स्केल मिलेगा। जिसने पूरा एक्सीलेंट वर्क किया है उसको 6 रेटिंग स्केल मिलेगा, यानी कि रेट कर रहे हैं हम उस चीज़ को, पॉइंट्स दे रहे हैं, 6 में से कितने पॉइंट्स दोगे आप किसी के काम को, ठीक है, वो क्या है रेटिंग स्केल। क्लियर हो गया असाइनमेंट और रेटिंग स्केल भी। अब देखिए नेक्स्ट टीचर क्या टेक्निक यूज कर सकते हैं बच्चों को इवेलुएट करने के लिए। प्रोजेक्ट असाइन कर दिया, सपोज कंप्यूटर का कोई प्रोजेक्ट है, ठीक है, बच्चों ने बोल, अ, टीचर्स ने बोला कि सी प्लस प्लस यूज करके आपने एक क्लॉक का प्रोजेक्ट बनाकर लिखकर आना है, यानी कि वर्किंग क्लॉक का आपको कोडिंग लिखकर लिखकर आनी है, तो वो एक प्रोजेक्ट हो गया। तो उसके लिए टीचर्स फिर इसमें से कोई भी टूल यूज़ कर सकते हैं कि बच्चे प्रोजेक्ट बनाकर ले आए। ये काम देखिए बच्चों की तरफ से आ जाता है और यहाँ पर होता है टीचर का काम कि टीचर यहाँ पर आपको मार्क्स देते हैं या व्हाटसोएवर चीज़ देते हैं, यहाँ पर बच्चे काम करते हैं। ये टेक्निक टीचर यूज़, अ, अ, मतलब सजेस्ट करते हैं या फिर यूज़ करते हैं, लेकिन इसमें बेसिकली काम किसका होता है, बच्चों का। लेकिन पोर्टफोलियो बनाना ये बच्चों का काम नहीं है, असाइनमेंट करना बच्चों का काम है, प्रोजेक्ट बनाना बच्चों का काम है, इंटरव्यू देना, डिबेट में पार्टिसिपेट करना, ये सभी चीज़ों में किसकी इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है, बच्चों की। टीचर की इन्वॉल्वमेंट क्या है कि इन चीज़ों के बेसिस पर ये टूल्स यूज़ करते हैं वो। ये चीज़ क्लियर हो गई। टेक्निक्स और टूल्स में बिल्कुल भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। देन देखिए एनेक्डोटल, अ, रिकॉर्ड क्या होते हैं कि सारा रिकॉर्ड बच्चे के लिए नहीं रखना, कुछ पर्टिकुलर इंसिडेंट या फिर फॉर एग्जांपल प्रोजेक्ट दिया तो उस प्रोजेक्ट के रिकॉर्ड, अ, रिलेटेड एनेक्डोटल रिकॉर्ड बच्चे का रख लिया, कोई स्पेसिफिक इंसिडेंट हो या फिर स्पेसिफिक कोई भी इवेंट हो, कोई चीज़ हो, उसके लिए जो हम पर्टिकुलर चीज़ के लिए रिकॉर्ड रखते हैं बच्चों का, वो होता है एनेक्डोटल रिकॉर्ड। फॉर एग्जाम्पल साल में बच्चों ने एक मेजर प्रोजेक्ट करना है तो उसका रिकॉर्ड किस तरह से रखेंगे, स्पेसिफिक हो गया ये तो एनेक्डोटल रिकॉर्ड के थ्रू। ठीक है, समझ में आ गया। ये किसके लिए होता है, कोई भी अगर हमने पर्टिकुलर रिकॉर्ड रखना है बच्चे का किसी भी तरह का, तो वो किस में आएगा, एनेक्डोटल रिकॉर्ड के अंदर। नेक्स्ट देखिए रूब्रिक्स क्या होता है। रूब्रिक्स होता है कि बच्चे की परफॉर्मेंस किस तरह की है वेरियस कैटेगरीज में। फॉर एग्जांपल अगर हम प्रोजेक्ट करते हैं, प्रोजेक्ट करने के लिए कितने फेजेस होते हैं, प्लान करना होता है, ठीक है, प्लान करना होता है, फिर जो डेटा है हम वो गैदर करते हैं, फिर उस चीज़ की कोडिंग करते हैं, कोडिंग करते हैं, फिर इम्प्लीमेंटेशन होती है, फिर फीडबैक या फिर जो भी चेकिंग टेस्टिंग होती है, ये सारे स्टेप्स होते हैं ना प्रोजेक्ट में। तो टीचर रूब्रिक्स में किस तरह का रिकॉर्ड रखेंगे कि बच्चे की प्लानिंग में क्या परफॉर्मेंस रही, उसने किस तरह का डाटा कलेक्ट किया, कोडिंग में कितना स्ट्रांग है बच्चा, या फिर इम्प्लीमेंट किस तरह से उसने किया। ये हर एक फील्ड में, फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम नॉर्मल बात करें अदर देन कंप्यूटर, तो बच्चा मैथमेटिक्स में कितना अच्छा है, साइंस में कितना अच्छा है, या फिर मैथमेटिक्स में बच्चा एल्जेब्रा में कितना अच्छा है, ज्योमेट्री में कितना अच्छा है, मतलब प्रॉपर कैटेगराइज करके बच्चों की परफॉर्मेंस को जज करना, उसका रिकॉर्ड रखना, वो क्या है, रूब्रिक्स टूल के अंडर आता है। ये चीज़ भी क्लियर हो गई। अब देखिए इंटरव्यू, इंटरव्यू वही है जो आप लोग समझ रहे हैं, बच्चे का इंटरव्यू लेना, ठीक है, उससे बात करके चीज़ों का पता करना कि ठीक है, इंटरव्यू के लिए क्या होता है, डायरेक्ट हमें पता है, इंटरव्यू के लिए शेड्यूल बनाया जाता है। सबसे पहले टॉपिक किस जॉब के लिए या फिर किस चीज़ के लिए इंटरव्यू है, फिर उसका क्या शेड्यूल रहेगा, कितने बच्चे आएंगे उसमें, ठीक है, क्या उसकी क्राइटेरिया होगा, सब कुछ इंटरव्यू का शेड्यूल बन जाता है एक। Then is debate. Debate होता है कि कोई भी एक टॉपिक पर काफ़ी सारे बच्चे अपने व्यूज़, दो टीम्स होती हैं, एक इधर खड़ता है, एक इधर खड़ता है, एक इन फेवर होता है, एक अगेंस्ट होता है। डिबेट पता है ना आप लोगों को, कोई भी आपको एक टर्म दे दी, उसके एक बच्चा तो उसके इन फेवर बोलेगा, दूसरा अगेंस्ट that बोलेगा। तो डिबेट कॉम्पिटिशन्स होते हैं कि कौन सा कौन सा बंदा अपने तर्क ज़्यादा दे रहा है, ज़्यादा वेटेज किसके पॉइंट्स की है, ठीक है, वो क्या हो जाती है डिबेट। अब डिबेट में क्या हो सकता है, टीचर कौन सी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, चेकलिस्ट यूज़ कर सकते हैं, रेटिंग स्केल यूज़ कर सकते हैं कि बच्चे ने स्टार्टिंग किस तरह से की है, चेकलिस्ट स्टार्टिंग लाइन बच्चे ने बोली है, ठीक है, पैराग्राफ, जैसे आप कोई भी पैराग्राफ राइटिंग करते हो तो स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन देते हैं, या फिर हम बीएड में भी आंसर्स लिखते हैं तो एक इंट्रोडक्शन देते हैं, मीनिंग लिखते हैं, डेफिनेशंस लिखते हैं, ठीक है, डायग्राम्स ड्रॉ करते हैं या फिर कंक्लूजन, तो ये अलग-अलग पॉइंट्स बन गए। तो उसी तरह से डिबेट में भी अलग-अलग चीज़ें होती हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है मेंशन करनी, तो वो टीचर्स चेकलिस्ट के थ्रू, रेटिंग स्केल के थ्रू कर सकते हैं। क्लियर? देन देखिए क्वेश्चनियर का सीधा सीधा रिलेशन हमारे टेस्ट या फिर एग्जामिनेशन से है, जिस चीज़ के रिलेटेड हम लोग बिल्कुल डायरेक्टली अवेयर हैं, जो भी हम टेस्ट देते हैं या एग्जाम देते हैं। फॉर एग्जांपल आपका सी टेट का पेपर है या बी एड का पेपर है, आपने ई टी टी का पेपर देना है या फिर आपने पी एस टेट का पेपर देना है, ये सब किसके अंडर आते हैं? टेस्ट या फिर एग्जामिनेशन के अंडर। और इसमें किस तरह से टूल यूज़ होता है? क्वेश्चनिंग का यूज़ होता है। बी एड का पेपर आप देते हैं, ठीक है, या फिर डी एल एड का पेपर आप देते हैं, वहाँ पे आपको क्वेश्चंस मिलते हैं ना, उसका आंसर करते हैं। तो ये टेक्निक हो गई, ये हो गया उसका टूल। क्लियर हो गई ये चीज़। अब देखिए एग्जामिनेशन या फिर टेस्ट फर्दर तीन तरह के होते हैं। First is achievement test, diagnostic test and then is prognostic test. तो मेन इसमें देखिए अचीवमेंट टेस्ट में फिर दो चीज़ें आती हैं, first is standardise test, then is teacher made test. अब स्टैंडर्डाइज क्या होता है? जो टेस्ट सपोज आपका, जैसे हम कहते हैं ना कि बोर्ड की क्लास है, सीबीएसई ने क्वेश्चन सेट कर दिए, या फिर सीटेट का पेपर आपका आएगा, ये कहाँ से आएगा? central level से पेपर आएगा। और अगर हम पी पी टेट की बात करें, Punjab state teacher eligibility test, ये भी कौन सेट कर रहा है? स्टेट सेट कर रही है, कोई टीचर नहीं सेट कर रहा, आपके कॉलेज का या स्कूल का टीचर नहीं सेट कर रहा, लेकिन कोई स्टेट या सेंट्रल एजेंसी के अंडर अगर कोई आता है उसको हम बोलते हैं standard test. For example aptitude होता है, जहाँ पर आपका एप्टीट्यूड चेक होता है ना, एमसीक्यूज आते हैं आपको, क्वांट एप्टीट्यूड होता है, एटीट्यूड चेक होता है, इंटरेस्ट चेक होता है, इसमें इंटेलिजेंस आ जाती है, पर्सनैलिटी, ये सारे आस्पेक्ट्स किसके अंदर आते हैं? स्टैंडर्डाइज टेस्ट के अंदर। उसके बाद टीचर मेड टेस्ट, ये हमें बहुत अच्छे से पता है। टीचर्स किस तरह के टेस्ट बना सकते हैं? टीचर होता है जो हमारे स्कूल लेवल पर या कॉलेज लेवल पर टेस्ट बनाते हैं, कोई बोर्ड या फिर कोई स्टेट बोर्ड या central level की उसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, लेकिन स्कूल या कॉलेज के टीचर्स खुद वो टेस्ट बनाते हैं। ठीक है, समझ में आ गई इतनी चीज़। अब देखिए ये भी तीन तरह के होते हैं, रिटन टेस्ट, ओरल टेस्ट या फिर प्रैक्टिकल जो आप परफॉर्म करते हैं। ओरल टेस्ट जो बच्चों को डेस्क पर बुलाकर ओरल क्वेश्चनिंग के थ्रू होता है। उसके बाद होता है आपका रिटन टेस्ट, जैसे आपके थ्योरेटिकल पेपर्स होते हैं ना, बीएड के हो गए या फिर जो भी आपका टीचिंग कोर्स रहा है उसके हो गए। तो रिटन में भी तीन तरह के होते हैं फर्दर, essay type long questions जो आपके दस नंबर के या सोलह नंबर का होता है, फिर शॉर्ट क्वेश्चंस जो आपका तीन नंबर का दो नंबर का क्वेश्चंस हो गया, ठीक है, जिसमें आपने लिमिटेड लिखना होता है वो शॉर्ट हो गया। ऑब्जेक्टिव हो गया जहाँ पे आपने सिर्फ या तो येस या नो बताना है, या फिर ऑप्शन जो आपका सी टेट का पेपर होगा, पी एस टेट का पेपर होगा, ये सब किस में आते हैं? ऑब्जेक्टिव में। क्लियर हो गई ये चीज़। अब देखिए इसमें ऑब्जेक्टिव पेपर भी सेट हो जाता है। ये सिर्फ एक एग्जांपल है कि टीचर भी ये टेस्ट बना सकते हैं। ऑब्जेक्टिव तो ये कि किस तरह का टेस्ट है, एसे टाइप टेस्ट है, शॉर्ट टेस्ट है या ऑब्जेक्टिव टेस्ट है, ठीक है। तो टीचर्स में टेस्ट रिटन ये तीन तरह का होता है, और जो सी टेट का आपका पेपर है ये भी क्या होगा, या पी एस टेट का ये भी क्या होगा आपका ऑब्जेक्टिव पेपर।
सो, यहाँ पर अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। लाइक दीजिए इस वीडियो को अगर आपको ये अच्छे से समझ में आ गया हो तो। See you in the next video, till then keep watching.